नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का saudaghar के आज के इस नए वीडियो में। साथियों, आज जानेंगे भारत के सबसे बड़े Redevelopment project के बारे में। जी हां, आप सही सुन रहे हैं, आज जानेंगे अंग्रेजों द्वारा बसाए गए इस Dharavi की पूरी कहानी। यदि आपको प्रयास पसंद आए तो वीडियो को लाइक तो करना ही है, साथ ही साथ यदि आप पहली बार saudaghar के वीडियो को देख रहे हैं तो अपने चैनल को सब्सक्राइब करके लोगों तक शेयर करना ना भूलें। आइए सबसे पहले समझ लेते हैं आखिर Dharavi का भूगोल क्या है। Dharavi ये Mumbai में ऐसी जगह पर है जो real estate के सोने की तरह है। ये Mumbai के मध्य में Bandra-Kurla Complex के करीब है। Bandra-Kurla को भारत का रिचेस्ट business district माना जाता है। भूमि अधिग्रहण और पुनर्वास की पेचीदा जटिलताओं के बीच इसके Redevelopment में बड़े पैमाने पर धन का निवेश होना है। साथियों, 1882 ईस्वी में अंग्रेजों ने इसको बसाया था और खासकर जो मजदूर थे उनको किफ़ायती मकान मुहैया करने के लिए यहाँ पर लोगों को बसाया गया। धीरे-धीरे लोगों ने यहाँ पे अपनी झुग्गी बस्तियाँ बनाना चालू कर दिए और इसी के चलते आज तक आप ये देख पा रहे हैं, ये एक तरीके से एशिया का सबसे बड़ा स्लम एरिया माना जाता है। अगर आप देखें तो यह लगभग 3 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और ये जिस जगह पे मौजूद है उसके पास के लोकेशन को आपको जरूर समझना चाहिए, जो है bkc, जिसे Bandra-Kurla Complex के नाम से जाना जाता है। bkc में अगर आप देखें तो यहाँ पे तमाम कंपनियों के और लगभग हर बड़े बैंक के हेड ऑफिस मौजूद हैं। यहाँ पे 4 लाख से ज़्यादा लोग काम करते हैं, यानी कि आप कह सकते हैं कि यह एक तरीके से सबसे बड़ा बिजनेस हब है पूरे भारत का। साथियों, Dharavi में चमड़े की चीज़ें और मिट्टी के सजावटी बर्तन तैयार किए जाते हैं। यहाँ तैयार सामानों को देश विदेशों में बेचा जाता है। इसके चलते लगभग 1 लाख लोगों को रोजगार भी मिलता है। अगर आप देखें तो यहाँ पे लगभग 60,000 परिवार रहते हैं और 10,000 से ज़्यादा कॉमर्शियल एक्टिविटी यहाँ पे हैं। और अगर आप यहाँ के पूरे आबादी को देखें तो लगभग 10 लाख लोग इस छोटे एरिया में निवास करते हैं। और इसी के चलते जो है ये निर्णय लिया गया है कि अब यहाँ को एक तरीके से Redevelopment किया जाएगा और जो यहाँ पे कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं उनको इसी लोकेशन में रखा जाएगा और आने वाले 5 साल तक उनसे कोई भी कर यानी कि जो प्रॉपर्टी टैक्स होता है वो नहीं लिया जाएगा। यानी ये एक तरीके से इंटीग्रेटेड टाउनशिप बनाया जाएगा, यानी जो कॉमर्शियल एक्टिविटीज़ हो रही हैं वो चलती रहेंगी, बस वो ऑर्गेनाइज्ड कर दिया जाएगा। और हाँ, ये जो 5 साल के कर में जो छूट दी जा रही है ये डेट ऑफ पोजीशन से जो है माना जाएगा।
साथियों, पिछले दो दशकों से इस पूरे जो है प्रोजेक्ट पे काम किया जा रहा है और अभी तक इसमें सफलता नहीं मिल पाई थी। सबसे पहले 1999 में इस प्रोजेक्ट को प्रस्तावित किया गया और 2002-2003 में इसे प्लान्ड इंटीग्रेटेड टाउनशिप के रूप में मंजूरी दी गई, लेकिन 2011 आते आते इस पूरे मंजूरी को भी एक तरीके से रद्द कर दिया गया। दोबारा इसको जो है 2018 में इंट्रोड्यूस किया गया, जनवरी में इसके टेंडर निकाले गए और जनवरी में जब टेंडर निकाला गया तो आप लोगों को जान के हैरानी होगी कि यह टेंडर जो है सेकलिंक इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरपोरेशन ने जीती, जो कि दुबई बेस्ड कंपनी है, और उसने 7000 के ऊपर, 7000 करोड़ के ऊपर का बिड लगाया हुआ था। उस समय जो बोली थी वो अडानी हार चुकी थी, यानी उसको टेंडर नहीं मिला था। लेकिन वहीं 2020 में सरकार बदलती है, फिर एमवीए की सरकार आती है महाविकास अघाड़ी की, और इस जो है पूरे टेंडर को एक तरीके से रद्द कर दिया जाता है और उसके पीछे तर्क दिया जाता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट से जो रेलवे की ज़मीन को, रेलवे की ज़मीन मिलनी थी वो नहीं मिल पा रही है। दोबारा सरकार बदलती है 2022 यानी कि इसी साल, और फिर से इसको टेंडर को लाया जाता है। और जैसा आप सभी को पता है, अडानी इसे पाँच हज़ार उनहत्तर करोड़ के इस टेंडर को जीत जाती है। दूसरे नंबर पे डीएलएफ रहती है जो कि 2025 करोड़ का ही जो है एक तरीके से बिड लगाती है, उसको ये टेंडर नहीं मिल पाता है। अब आगे की कहानियां क्या है, यानी आखिर वहां पे रहने वाले लोगों को फायदा किस तरीके से मिलेगा, उसे समझना यहाँ पे जरूरी हो जाता है। देखिए साथियों, यहाँ पे यानी कि इस पूरे झुग्गी बस्तियों में जो लोग रहने वाले हैं, जो लोग यहाँ 1 जनवरी 2000 के पहले से रह रहे हैं, उनको फ्री में आवास दिया जाएगा, यानी कि उनको रिहेबिलिटेट किया जाएगा। उनको जो Redevelopment project बनाया जा रहा है उनके लिए 7 साल में ये जो है पूरी बिल्डिंग्स बना के तैयार कर दी जाएंगी और उनको वहां पे शिफ्ट कर दिया जाएगा। लेकिन 1 जनवरी 2000 से लेकर 2011 के बीच में जो लोग शिफ्ट हुए हैं उनको कम, कम दर में जो है आवास जो है मुहैया कराए जाएंगे, यानी कि उनको अपने आवास के लिए कहीं ना कहीं पैसे खर्चने होंगे। तो यहाँ पे सीधा मकसद ये है सरकार का कि ये पूरी ज़मीन जो Dharavi की, ये तो सरकारी ज़मीन है। अब यहाँ पे जो लंबे समय से लोग रह रहे हैं उनके पास हो सकता है फंड का क्रंच हो, या फिर इतने समय से रह रहे हैं तो उनको जो है पुनर्स्थापित करना बहुत ज़रूरी है, तो उनके लिए जो Redevelopment project लाया जा रहा है। और उसके अलावा जो बचा हुआ पूरा एरिया रहेगा उसे जो है डेवलपर कई फेजेज में डेवलप करके इंटीग्रेटेड टाउनशिप बनाएंगे और उसमें जो भी पैसा आएगा उससे उनका जो यहाँ पे लागत लगने वाली है, जो फ्री में मुहैया कराया जाएगा जो लोगों को घर, उसको जो है रिकवर करेंगे। यह पूरा प्रोजेक्ट 20,000 करोड़ का जो है बताया जा रहा है और इसे स्टेप बाय स्टेप में 17 साल में का जो है कंप्लीट किया जाएगा। लेकिन आने वाले 7 साल में बताया जा रहा है यहाँ पे जितने लोग हैं उनको जो है एक तरीके से वहाँ पे शिफ्ट कर दिया जाएगा बिल्डिंगों को बना के। अभी जो यहाँ पे मंजूरी मिली है वो 4 एफएसआई की मिली है, यानी कि वन इस टू फोर का रेशियो, यानी कि अगर आपका 1 एकड़ का लैंड है तो उस पर 4 एकड़ का कंस्ट्रक्शन हो सकता है। और ये टोटल प्रोजेक्ट जो पूरा Dharavi का है लगभग 600 एकड़ में फैला हुआ है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा डेवलपमेंट है, इसीलिए इसे भारत का सबसे बड़ा Redevelopment कहा जा रहा है। साथियों, आपका इस जो इस पूरे प्रोजेक्ट पे क्या विचार है, आप क्या मानते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। यदि आपको प्रयास पसंद आया है तो अपने वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस पे और तमाम जानकारियां लगातार आप लोगों तक लाते रहेंगे। जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।